हेलो व्यूअर्स, पिछली वीडियो में हमने फसल, फसल का वर्गीकरण तथा कृषि पद्धतियों के बारे में जाना, जिसके अंतर्गत हमने कृषि के प्रथम चरण मिट्टी तैयार करने के बारे में पढ़ा। आइए अब कृषि पद्धति के दूसरे चरण बुआई के बारे में जानते हैं। फसल उत्पादन का सबसे महत्वपूर्ण चरण है बुआई। बोने से पहले अच्छी गुणवत्ता वाले बीजों का चयन किया जाता है। अच्छी गुणवत्ता वाले बीज अच्छी किस्म के साथ एवं स्वस्थ बीज होते हैं। किसान अधिक उपज देने वाले बीजों को प्राथमिकता देता है। अच्छे तथा गुणवत्ता वाले बीजों का चयन कैसे किया जाता है, आइए जानते हैं। क्या आपने अपनी माँ को चने के कुछ बीज एक बर्तन में रखकर उसमें कुछ पानी डालते हुए देखा है? ऐसा करने से क्या होता है? हम देखते हैं कि कुछ मिनट पश्चात कुछ बीज पानी के ऊपर तैरने लगते हैं तथा कुछ बीज पानी में बैठ जाते हैं। जो बीज पानी के ऊपर तैरते हैं वे क्षतिग्रस्त बीज होते हैं। क्षतिग्रस्त बीज खोखले हो जाते हैं, जिस कारण वे हल्के होते हैं और वे पानी पर तैरने लगते हैं। अच्छे और स्वस्थ बीजों को क्षतिग्रस्त बीजों से अलग करने की यह एक अच्छी विधि है। बीजों को बोने से पहले बीजों को बोने के औजारों के बारे में जानते हैं। परंपरागत रूप से बीजों की बुआई में इस्तेमाल होने वाला औजार कीप के आकार का होता है। बीजों को कीप के अंदर डालने पर यह दो या तीन नुकीले सिरे वाले पाइपों से गुजरते हैं। ये सिरे मिट्टी को भेदकर बीज को स्थापित कर देते हैं। आजकल बुआई के लिए ट्रैक्टर द्वारा संचालित सीड ड्रिल का उपयोग होता है। इसके द्वारा बीजों में समान दूरी एवं गहराई बनी रहती है तथा यह सुनिश्चित किया जाता है कि बुआई के बाद बीज मिट्टी से ढक जाए। इससे पक्षियों द्वारा बीजों को होने वाले नुकसान से रोका जा सकता है। सीड ड्रिल द्वारा बुआई करने से श्रम और समय दोनों की ही बचत होती है। कुछ पौधों के बीजों को पहले पौधशाला में उगाकर उनकी पौध तैयार की जाती है तथा उसके बाद इन्हें खेतों में रोपित किया जाता है, जैसे कि धान एवं कुछ पुष्पी पौधे। पौधों को अत्यधिक घने होने से रोकने के लिए बीजों के बीच आवश्यक दूरी होना अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। इससे पौधों को सूर्य का प्रकाश, पोषक एवं जल पर्याप्त मात्रा में प्राप्त हो पाता है। यदि पौधे घने हो जाते हैं तो उनमें से कुछ पौधों को निकालकर हटा दिया जाता है। खाद एवं उर्वरक मिलाना।
वे पदार्थ जिन्हें मिट्टी में पोषक स्तर बनाए रखने के लिए मिलाया जाता है, उन्हें खाद एवं उर्वरक कहते हैं। मिट्टी फसल को खनिज पदार्थ प्रदान करती है। यह पोषक पदार्थ पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक होते हैं। कुछ क्षेत्रों में किसान एक के बाद दूसरी फसल उगाता रहता है। लगातार फसलों के उगने से मिट्टी में कुछ पोषकों की कमी हो जाती है। इस क्षति को पूरा करने के लिए किसान खेतों में खाद देते हैं। यह प्रक्रम खाद देना कहलाता है। अपर्याप्त खाद देने से पौधे कमजोर हो जाते हैं। खाद एक कार्बनिक जैविक पदार्थ है जो कि पौधों या जंतु अपशिष्ट से प्राप्त होती है। किसान पादप एवं जंतु अपशिष्ट को एक गड्ढे में डाल होने के लिए खुले में छोड़ देते हैं। अपघटन कुछ सूक्ष्म जीवों द्वारा होता है। अपघटक पदार्थ खाद के रूप में उपयोग किया जाता है। केंचुए द्वारा तैयार खाद वर्मी कंपोस्टिंग कहलाती है। उर्वरक रासायनिक पदार्थ होते हैं जो विशेष पोषकों से समृद्ध होते हैं। इनका उत्पादन फैक्ट्रियों में किया जाता है, जैसे urea, ammonia, sulphate, superphosphate, potash, NPK अर्थात नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। उर्वरकों के उपयोग से फसलों की अच्छी उपज प्राप्त होती है, परंतु इनके निरंतर तथा अत्यधिक उपयोग से मिट्टी की उर्वरता में कमी आती है तथा जल प्रदूषण होता है। अतः मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए हमें उर्वरकों के स्थान पर जैविक खाद का उपयोग करना चाहिए या दो फसलों के बीच खेत को कुछ समय के लिए बिना कुछ उगाए छोड़ देना चाहिए। खाद के उपयोग से मिट्टी के गठन एवं जल अवशोषण क्षमता में भी वृद्धि होती है। इससे मिट्टी में सभी पोषकों की प्रतिपूर्ति हो जाती है। मिट्टी में पोषकों की प्रतिपूर्ति का एक अन्य तरीका फसल चक्रण है। यह एक फसल के बाद खेत में दूसरी किस्म की फसल एकांतर क्रम में उगाकर किया जाता है। जैसे कि उत्तर भारत में किसान फलदार चारा एक ऋतु में उगाते हैं तथा दूसरी ऋतु में गेहूं की फसल उगाते हैं। इससे मिट्टी में नाइट्रोजन का पुनः पूरण होता रहता है। फलीदार अर्थात लेग्यूमिनस पौधों की जड़ों की ग्रंथिकाओं में राइजोबियम बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो कि वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। उर्वरक एक कार्बनिक लवण है, जबकि खाद एक प्राकृतिक पदार्थ है जो गोबर, मानव अपशिष्ट एवं पौधों के अवशेष के विघटन से प्राप्त होती है। उर्वरक का उत्पादन फैक्ट्रियों में होता है, जबकि खाद खेतों में बनाई जाती है। उर्वरक से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होती, खाद से मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में प्राप्त होती है। उर्वरक में पादप पोषक जैसे कि नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम प्रचुरता में होते हैं, जबकि खाद में पादप पोषक तुलनात्मक रूप से कम होते हैं।
जैविक खाद उर्वरक की अपेक्षा अधिक अच्छी मानी जाती है। इसका मुख्य कारण है कि इससे मिट्टी की जल धारण क्षमता में वृद्धि होती है तथा इससे मिट्टी भुरभुरी एवं सरंध्र होती है, जिसके कारण गैस विनिमय सरलता से होता है। खाद से मित्र जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है तथा जैविक खाद से मिट्टी का गठन सुधर जाता है।